जीव, ब्रह्म, माया, ये तीन तत्व हैं। इसमें कर्ता जीव है और भोग्य दो हैं, एक भगवान, एक माया। अनादिकाल से हमने माया को भोग्य माना और नाना दुख पाए। वास्तव में हम भगवान के अंश हैं, भगवान हमारा स्वामी है, हम उनके नित्य दास हैं। ये हमारा उसका संबंध है सनातन। इसलिए भगवान को प्राप्त करना ही हमारा साध्य है। उस साध्य का साधन केवल भक्ति, एक भक्ति। भक्ति रेवैनम नयति, वेद कहता है भक्ति ही, ही लगा दिया ही। एनम माने जीवम, नयत माने प्रापयत। भक्ति ही जीव को भगवान के पास पहुंचा देती है और कोई नहीं पहुंचा सकता। कर्म स्वर्ग तक जाता है और ज्ञान तो मुक्ति देता है, वो द्वैत वहां रहता ही नहीं है। और कोई साधन ऐसा नहीं है जो भगवान से मिला सके, केवल भक्ति। उस भक्ति का लक्षण बता रहे हैं। हाँ, पहला लक्षण है भक्ति का कामनाहीन। भगवान से प्रेम करना है, गुरु से प्रेम करना है, दोनों की शरणागति कंपलसरी है। लेकिन शर्त यह है कि अपनी कामना न रखी जाए, उनसे कुछ मांगा न जाए, अपनी कोई कामना न हो। उनकी कृपा के लिए, उनके सुख के लिए, उनकी सेवा के लिए ही कामना बने, अपने सुख के लिए नहीं। ये कामना नाम की चीज अनादिकाल से हमको संसार में घुमा रही है। सब रोगों की जड़ यही कामना है।
संसार संबंधी कामना, अपने सुख की कामना, और अपने माने मैं का, और मैं माने आत्मा। तो आत्मा का सुख तो कोई चाहता नहीं। सब समझते हैं मैं का माने देह, और मैं का सुख माने देह का सुख। तो देह के सुख के लिए हमारे संसार में सब प्रयत्न करते रहते हैं, इंद्रियों के सुख के लिए, मन के सुख के लिए। आत्मा के सुख की चिंता नहीं है किसी को। <clears throat> तो कामना सब प्रकार की छोड़नी होगी, जितनी भी कामनाएं हो सकती हैं। अब कामनाएं कौन कौन है ये भी जान लेना आवश्यक है। एक कामना माइक, माइक और एक अमाइक, बस दो ही हो सकती है। तीसरी कौन कामना होगी? क्योंकि तीसरा कोई एरिया नहीं। संसार से अपने सुख की कामना या भगवान से अपने सुख की कामना, यही दो तो होगा। तो संसार तो बहुत लंबा चौड़ा है, लेकिन उसको हम तीन भागों में बांट सकते हैं। संसार का सुख तीन प्रकार का, एक तामस, एक राजस, एक सात्विक। तीन प्रकार का काम है, कामना है, वासना है, इच्छा है। तमोगुणी इच्छा, शराब पीना, मांस खाना, <clears throat> तमाम गंदी गंदी चीजों का सेवन करना, क्रोध करना, ये तमाम चीजें तामस हैं। राजस है अनेक प्रकार के पकवान, मिठाई, इन सब की चाटुकारिता, बीमारी, ये राजस है। और सात्विक है स्वर्ग संबंधी कामना, उसमें मृत्युलोक की कामना को काटना पड़ता है, थोड़ा कठिन है वो, थोड़ी तपस्या है उसमें, तब स्वर्ग मिलता है। संसार के सुख का त्याग करना पड़ता है, ये जगत का सुख।
तो सात्विक सुख स्वर्ग का, राजस सुख मृत्युलोक का, तामस सुख नरक संबंधी फल देता है। ये तीनों प्रकार के, आप कहेंगे कि साहब तामस में क्या सुख है? हाँ है। शराबी से पूछो, शराब में क्या सुख है? अरे साहब क्या बात करते हैं, करोड़ों माँ बाप बेटा स्त्री सब निछावर कर दो एक बोतल के ऊपर, इतना सुख है उसमें। हाँ, वो चैलेंज पूर्वक कहता है तो उसको सुख मिलता है। जैसे मैंने बताया, पाखाने के कीड़े को पाखाने में सुख मिलता है, सुअर को गंदगी में सुख मिलता है। उसी प्रकार जैसे हम लोगों को अपने गंदे बच्चे के मुंह पर मुंह रख देने में सुख मिलता है, नाक बह रही है बच्चे के, उसको अपने साथ बिठा के खिला रही है मां, खिला रहा है बाप, सुख मिलता है उसको। वो गलत फलत जो भी है, है सुख मिलता है उसको, थोड़ी देर के लिए मिलता है। तो तामस में भी तामसी लोगों को सुख मिलता है, राजस में राजसी लोगों को सुख मिलता है, और सात्विक में देवताओं को सुख मिलता है। तो ये तीन प्रकार के सुख है। <clears throat> माइक माया के तीन गुण हैं, इसलिए उनके सुख भी तीन प्रकार के हैं, और अपने अपने सुख को सब बड़ अच्छा कहते हैं। तामस वाला कहता है बेवकूफ है, इतनी मेहनत करके स्वर्ग जाते हैं, <laughs> अरे शराब पियो फिर देखो क्या आनंद मिलता है। हा? उसको अपनी लक्ष्य में, अपने ही सब्जेक्ट में सुख मिल रहा है, औरों की निंदा करता है। रजोगुणी तमोगुण सत्वगुण की निंदा करता है, सत्वगुणी इन दोनों की निंदा करता है। लेकिन जो भगवान संबंधी अलौकिक सुख चाहता है वो इन तीनों की निंदा करता है। सत्वगुण भी, रजोगुण भी। ऊर्ध्वम गच्छन्ति सत्वस्थाः मध्ये तिष्ठन्ति राजसाः, और नीचे गिरते हैं तमोगुणी। ये तो भविष्य की बातें हैं, ये तो गुणातीत लोग सोचते हैं, तत्वज्ञानी। लेकिन जो जिस गुण में आसक्त है उसी को अच्छा मानता है। भर्तृहरि जब संसार में आसक्त थे तो वो तारीफ करते थे संसार की, संसारी प्यार की, संसारी सामान की पराकाष्ठा की, उनका शतक बना हुआ है। और जब वैराग्य हुआ तो उसी संसार की इतनी निंदा किया, पराकाष्ठा कर दिया। हाँ? तो जिस समय जो व्यक्ति जिस में आसक्त रहता है उस समय उसी की प्रशंसा करता है और सबको त्याज्य बताता है, सब बेकार है, यही ठीक है। और जब आगे बढ़ता है तो कहता है ये गलत था, ये ठीक है। छोटे बच्चे गुड्डी गुड़िया का खेल खेलते हैं, अगर कोई छीन ले, ये क्या खेल रहा है गंवार, तो रोते हैं, हमारी गुड़िया छीन लिया, हमारा गुड़रा छीन लिया। और जब वही छोटे बच्चे बड़े हो जाते हैं और शादी वादी कर लेते हैं तो कहते, हंसते हैं, कहते हैं मैं भी क्या बेवकूफ था, गुड्डी गुड़िया खेल खेलता था। हा? <laughs> जो तत्व ज्ञान हो जाता है किसी गुरु के द्वारा तो वो हंसता है कि सत्व गुण में भी सुख नहीं, रजोगुण में भी नहीं, तमोगुण भी में भी नहीं है, और हम इसी में सुख मान रहे थे। तो तीनों गुणों के सुख को या उनकी कामना को सबसे पहले छोड़ना होगा। कामना छोड़ना होगा, भगवान से मांगने की बात छोड़ो। भगवान से नहीं मांगना है ये तो ठीक ही है, लेकिन अंदर से भी कामना छोड़ना होगा, क्योंकि ये तीनों का फल माइक है, चौरासी लाख में घुमाएगा, इससे संसार से छुट्टी नहीं मिलेगी। और ऐसा कोई कर्म नहीं है जो सदा स्वर्ग ही दिए रहे। ध्यान दो, सौ अश्वमेध यज्ञ जो करता है वो टॉप का है सत्वगुणी। सौ अश्वमेध यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ कहते हैं वो सारी पृथ्वी का राजा हो और अपना घोड़ा छोड़ दे, सारी पृथ्वी में घोड़ा घूमे और जो कोई घोड़े को पकड़ ले उससे युद्ध करे, उसको परास्त करे। बड़े बड़े राजाओं ने पहले अश्वमेध यज्ञ किया, दिलीप वगैरह ने, तो इंद्र आकर के घोड़े को पकड़ता था, गायब कर देता था अपनी माया से, क्योंकि सौ अश्वमेध यज्ञ जिसका पूरा हो जाएगा वो इंद्र बन जाएगा।
स्वर्ग का सम्राट राजा, तो स्वर्ग सम्राट को सबसे बड़ा माइक सुख है। अरे स्वर्ग में ही सुख है, फिर सारे स्वर्ग का वो सम्राट है। लेकिन काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य, ईर्ष्या, द्वेष सब स्वर्ग के सम्राट में भी, देवता में भी, सब में भरा पड़ा है। देवेंद्र है वो, लेकिन वो भी ईर्ष्या से युक्त। ध्रुव तपस्या कर रहे हैं, कोई तपस्या कर रहा है, इंद्र को ईर्ष्या हुई है, ये मेरा इंद्रासन छीनना चाहता है, अप्सरा भेजो, इसकी तपस्या भंग करो। बताओ इतनी ईर्ष्या। अरे तुम जहां हो अपने रहो, कोई तपस्या कर रहा है करने दो, तुमसे क्या मतलब है, हमारी गद्दी छिन जाएगी। इतनी ईर्ष्या। और इसी प्रकार हर बीमारी है इंद्र को। एक बार भगवान प्रकट हुए तो इंद्र ने कहा, महाराज हमको एक ऐसी सुंदर लड़की दीजिए जैसी संसार में न हो। भगवान मुस्कुराए कि देखो बेवकूफ को क्या मांग रहा है, हम आज हमसे हमारे मिलने पर भी संसार मांग रहा है, गंदा संसार। <clears throat> भगवान ने करोड़ों लड़कियां खड़ी कर दी योग माया से। तो एक लड़की उसने चुन लिया पहली वाली, उसी का नाम उर्वशी है, स्वर्ग में अप्सरा है वो। और लेके गए गुरुजी के पास, बृहस्पति के पास। बृहस्पति ने कहा ये कौन है? उन्होंने कहा महाराज हमारी है। हैं? कहाँ से लाए तुम? महाराज वो भगवान मिले थे तो उन्होंने वर दिया एक लड़की। तो अरे बेवकूफ, भगवान से यही मांगना था तुझको, तू जानता नहीं भगवान किसे कहते हैं? हाँ जानता तो हूं, भूल गया था उस समय। हाँ ये ऐसी बुद्धि है हम लोगों की कि अगर काम युक्त हुई, क्रोध युक्त हुई, लोभ युक्त हुई, तो जो नॉर्मेलिटी है वो खत्म हो जाती है। ध्यान दो, गुस्सा आया बहुत जोर का, तो फिर हमारी जो नॉर्मल बुद्धि है वो नहीं रहती। फिर हम बाप को भी, मां को भी, सबको, रिस्पेक्टेड को भी गाली दे बैठते हैं, अपमान कर बैठते हैं क्रोध में, और बाद में सोचते हैं अरे मैंने ऐसा क्यों किया, लोग क्या कहेंगे, बड़ी बेवकूफी किया। लेकिन क्रोध में बुद्धि नष्ट हो जाती है।
क्रोधात भवति सम्मोह, सम्मोहात स्मृति विभ्रम, स्मृति भ्रंशात बुद्धिनाशो, बुद्धिनाशात प्रणश्यति। काम से, क्रोध से, लोभ से जब विशेष लिमिट में ये सब दोष हो जाते हैं एक भी, तो बुद्धि नष्ट हो जाती है। जितनी नॉलेज हमारी है, हमेशा रहती है, वो भी नहीं रह जाती। वो पागल हो जाता है, बिल्कुल मूढ़ बन जाता है। तो स्वर्ग सम्राट का जब ये हाल है तो स्वर्ग जाने वाली पब्लिक का क्या होगा, उसको क्या मिलेगा बेचारे को? तो ये, ये माइक सुख है, इनकी कामना छोड़ना होगा, कामना छोड़ना होगा हृदय से। और अमायिक कामना है मोक्ष। मोक्ष पांच प्रकार का होता है, उसमें सबसे खराब और खतरनाक मोक्ष है सायुज्य, कैवल्य, एकत्व, अर्थात भगवान में मिल जाना। शरीर भी न रहे, मन भी न रहे, बुद्धि भी न रहे, सत्ता सत्ता में मिल जाए, एक हो जाए। जैसे एक नदी दूसरी नदी में मिल जाती है, जैसे सब नदियां समुद्र में मिल जाती हैं। ये सबसे खराब मुक्ति, क्योंकि इसको कभी प्रेमानंद नहीं मिलेगा। इसके अतिरिक्त चार मुक्तियां और होती हैं: साष्टि, सामीप्य, सालोक्य, सारूप्य। ये सगुण साकार भगवान के भक्तों को मिलती है। लेकिन इन मुक्तियों को मांगने वाला कामना युक्त सकाम भक्त हो गया, इसलिए उसको vrindavan का रस, ब्रजरस नहीं मिलेगा। वो सकाम हो गया, अपने सुख की कामना उसने किया, कोई गंदी कामना नहीं, मैं भगवान के बस देखता रहूं, मैं भगवान वाला शरीर पालूं, मैं कोई भी कामना भगवान संबंधी बना लिया उसने तो दंड मिला उसको, वैकुंठ दिया जाएगा।
तो ये पांच प्रकार की मुक्ति और तीन प्रकार की भुक्ति, इसका नाम भुक्ति, संसार के सुख को। भा, भा शब्द होता है ना, तो ऊपर अलग अलग रहता है भा, और जब एक हो गया मां तो मुक्ति हो गई, भगवान में मिल गया। भा माने अलग है भगवान से, भगवान के अलावा जो कुछ है वो सुख मिल रहा है भुक्ति में, माइक। और जब भगवान से मिल गया तो मुक्ति हो गया, मुक्ति का सुख। ये दो सुख डेंजरस है। इन दोनों कामनाओं को छोड़कर ही भक्ति करनी होगी। ये सबसे पहले क्वालिफिकेशन है जो आपको होनी चाहिए। अगर भक्ति करना है तो, भक्ति पाना है तो। जैसे लॉ पढ़ने के लिए ग्रेजुएट होना कंपलसरी है, ऐसे ही भक्ति पाने के लिए भुक्ति और मुक्ति, ये दो कामनाएं छोड़नी होगी। यद्यपि भगवान संबंधी कामना गोलोक, भगवान का लोक, माया से निवृत्ति सब करा देगी, लेकिन वो वास्तविक जो नंदनंदन का महारास आदि अंतरंग रस है वो नहीं मिलेगा। इसके अलावा सबसे बड़ा खतरा यह है कि अगर हम भगवान की कामना, भगवान संबंधी कामना करेंगे तो आदत खराब हो जाएगी। क्या हमने कोई कामना की, भगवान ने पूरी कर दी तो प्यार बढ़ जाएगा। दूसरी बार कामना की तो प्रारब्ध ने बाधा पहुंचाई तो भगवान ने हमको फल नहीं दिया। प्रारब्ध में हमारे बेटा नहीं है और हमने भगवान से प्रार्थना किया कि बेटा हो जाए, भगवान प्रारब्ध काट नहीं सकते, उन्होंने बेटा नहीं दिया तो हमारा प्यार खत्म हो जाएगा भगवान से। जैसे संसार में किसी की बात कोई मान ले प्यार हो गया, और दूसरी बार बात नहीं माना तो अलग हो गया, प्यार समाप्त हो गया। बाप हो, बेटा हो, बीबी हो, कोई हो, दिन में दस बार होता है ऐसा। हमारी कामना पूरी किया तो प्यार बढ़ गया, कामना पूरी नहीं किया तो प्यार समाप्त हो गया। तो भगवान से भी हमारा ऐसे ही प्यार होगा, अगर संसार मांगेंगे या कोई कामना करेंगे तो कामना पूरी हो जाएगी तो प्यार बढ़ जाएगा, कामना नहीं पूरी होगी तो भगवान को गाली देंगे, हे भगवान बेटा दे दो, हो गया बेटा, हाँ, अरे भगवान बड़ा दयालु है, अरे वैष्णो देवी को हमने प्रार्थना किया था, अब जाके वहां जल चढ़ाएंगे।
उसके बाद बेटा बीमार हुआ, हाँ वैष्णो देवी जी अब कृपा करके बचा लो, नहीं बचाया मर गया। अरे सब बेकार है, ना वैष्णो ना खैष्णो, लोग गाली देने लगा वही। <laughs> हाँ, ये बड़ा खतरा है सकाम होने में। हमने कोई कामना गुरु से की, हमको ये माला दे दे, और गुरु ने दूसरे को दे दिया, हाँ, उसको दे दिया, हमको नहीं दिया। लो, ये ये बीमारी जब जब तक रहेगी वो शरणागत नहीं हो सकता गुरु के। गुरु की इच्छा में इच्छा रखना है तुमको। प्रेम का मतलब है अपने प्रेमास्पद की इच्छा में इच्छा रखना, शरण की सेवा करना, उसको खुश करना, अपने को खुश नहीं करना है। फिर तो हमारी सेवा कर रहा है गुरु, ये मतलब हो जाएगा उसका। अरे हम उसके सेवक हैं तो हमें सेवा करना है ना, इसलिए हमें अपनी कामना नहीं बनानी चाहिए। अगर बनाएंगे तो वो प्यार कभी बढ़ेगा, कभी घटेगा, कभी समाप्त हो जाएगा, वहीं के वहीं घूमा करेगा, वो आगे नहीं बढ़ सकेगा। और जब हम कोई कामना नहीं करेंगे तो किसी भी प्रकार के व्यवहार से हमारा प्यार बढ़ता रहेगा। हाँ, तो बस हमको ये कामना बनाना है, आदत पड़ी है ना कामना बनाने की। हाँ हाँ बना लो, क्या कामना बनाए बताओ? ये कामना बनाओ कि हमारे स्वामी को सुख मिले, बस। ये भी तो एक कामना है ना, श्याम सुंदर को सुख मिले, उनकी सेवा करें, गुरु को सुख मिले उसकी सेवा करें। ये हरि गुरु जो हमारे उपास्य हैं, इष्ट हैं, इनके सुख की कामना बनाओ। तुम्हारी कामना भी रह गई, देख लो। हाँ, कामना देखो, एक माँ छोटे से बच्चे के प्रति अगर कोई उसके गाल में थोड़ा सा गुलचा मार दे, ऐसे ऐसे कर दे, तो माँ खुश हो जाती है, हमारे बच्चे से इसने प्यार किया। करते हैं लोग, एक्टिंग करते हैं, प्यार वार क्या करते हैं। दूसरे के बच्चे को गोदी में लिए हुए देखा, ए, ले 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 ऐसे कर दिया, तो वो माँ बेवकूफ है, वो खुश हो जाती है कि हमारे बच्चे से वो भला दूसरे के बच्चे से कोई प्यार करेगा, बकवास। लेकिन खुश होती है माँ। एक टाफी दे दिया, हाँ हाँ हाँ, जब आता है हमारे बच्चे को टाफी देता है, वो बहुत प्यार करता है हमारे बच्चे से। वो बेवकूफ बना रहा है किसी स्वार्थ के लिए। हाँ, संसार वाले ऐसे एक टाफी तो क्या एक निगाह उठाकर देखते भी नहीं बिना मतलब के। तो हमको ये कामना बनाना है कि श्याम सुंदर को ही सुख मिले, उनकी इच्छा हमारी इच्छा, बस। वो हृदय से लगा ले, ठीक उनकी इच्छा। वे कहें बैठ, छूना नहीं मुझे, जैसे वो खुश हो। वो कहें चले जाओ यहां से, जैसे उनकी खुशी। हम प्यार नहीं छोड़ेंगे, हमारे प्यार में कमी नहीं होगी, वो बढ़ता जाएगा। इस प्रकार एक तो शर्त हुई कामना रहित। दूसरी शर्त है ज्ञान, कर्म, योग या कोई भी और साधन भक्ति पर हावी न हो, केवल भक्ति हो, कोई जरूरत नहीं कर्मकांड की। वैधि भक्ति एक होती है, उसमें कर्मकांड है, बड़े बड़े कायदे कानून है। गुरु के सामने ऐसे न बैठो, ऐसे पैर न करो, अनेक प्रकार के कानून हैं, और जरा भी गड़बड़ हो जाए तो दंड मिलेगा। हम रागानुगा भक्ति का आप लोगों को उपदेश देते हैं, इसमें कायदा कानून नहीं है, मन का भाव है बस। आपका मन ठीक हो तो आप गुरु जी के पास पैर ले जाइए, कोई डर नहीं, डरो मत। कोई व्यवहार उल्टा सीधा हो, लेकिन मन का भाव सही होना चाहिए। ये रागानुगा भक्ति में है। भगवान के प्रति हमारी भावना गड़बड़ न होने पावे। तो इस प्रकार ज्ञान, कर्म, योग आदि से अनावृत हो भक्ति, दूसरी शर्त ये है। और तीसरी शर्त है अनुकूल भाव से भक्ति हो। प्रतिकूल भाव से भी भक्ति होती है, जैसे रावण वगैरह ने किया विरोध, तो ये तो भगवान के अवतार काल में किया, और इतनी बड़ी पावर थी रावण वगैरह के पास, तब विरोध किया। तुम्हारे पास क्या है, तुम क्या विरोध करोगे भगवान से? फिर भगवान का अवतार भी नहीं तो तुम क्या विरोध करोगे? तो विरोध भक्ति ठीक नहीं, अनुकूल भक्ति। अनुकूल भक्ति मैंने बहुत बार आप लोगों को बताया है, दास्य भाव, सख्य भाव, वात्सल्य भाव, माधुर्य भाव, ये चार भाव प्रमुख हैं। इन भावों से सर्वश्रेष्ठ भाव माधुर्य भाव है, वे प्रियतम, हम उनकी प्रेयसी। इस भाव को दृढ़ करते हुए भक्ति की जाए तो साध्य दिव्य प्रेम, जो लादिनी शक्ति का सारभूत तत्व है, वो गुरु के द्वारा मिलता है। फिर भगवान उसके अंडर में हो जाते हैं और जीव को अपना लक्ष्य मिल जाता है। एक बात और समझ लेने की है आवश्यक, कि भक्ति का तरीका अनंत प्रकार का है। मन से भक्ति करना है, ये मेन पॉइंट है, लेकिन बाकी तरीका अनंत है। भागवत ग्रंथ में तीन प्रकार की भक्ति, पांच प्रकार की, नौ प्रकार की, बारह प्रकार की, चौदह प्रकार की, अठारह प्रकार की, बाईस प्रकार की, पच्चीस प्रकार की, तीस प्रकार तक बताया है अलग अलग प्रकरण में। लो तीस उस छोड़ो, एक फार्मूला है, ये न केन प्रकारेण मनः कृष्णे निवेशयेत। जिस प्रकार से मन का अटैचमेंट भगवान में हो, गुरु में हो, बस वही तरीका तुम्हारे लिए ठीक है। वो कहीं लिखा हो ना लिखा हो मत सोचो। जिस प्रकार से मन का लगाव भगवान में हो, बस वही तरीका उसके लिए उपयुक्त है। सबके संस्कार अलग अलग हैं, इसलिए हो सकता है किसी को जप से, भगवान नाम जप से अधिक लाभ मिल रहा हो, भैया तुम जप करो। किसी को पत्थर की पूजा में भगवान की भावना जल्दी आती है, हाँ तुम वही करो। सब तरीके हैं, लेकिन रसिकों ने खास तौर से नवधा भक्ति को अपनाया है। वैष्णवाचार्यों ने, निम्बार्काचार्य, रामानुजाचार्य, वल्लभाचार्य, गौरांग महाप्रभु आदि वैष्णवाचार्यों ने नवधा भक्ति को प्रमुख माना है। नौ प्रकार की भक्ति: श्रवणम, कीर्तनम, विष्णोरर्चनम, पादसेवनम, स्मरणम, वंदनम, दास्यम, सख्यम, आत्मनिवेदनम। तो इसमें सबसे प्रमुख भक्ति स्मरण है हमारे सिद्धांत से। स्मरण माने स्मरण काम मन का है, याद करना, भगवान को याद करना, स्मरण करना। भक्ति तो मन को करनी है, kirtan तो रसना करेगी, श्रवण कान करेगा और मूर्ति की पूजा हाथ करेगा, ये तो इंद्रियां करेंगी। लेकिन स्मरण हाथ नहीं कर सकता, कान नहीं कर सकता, आंख नहीं कर सकती। स्मरण तो केवल मन करेगा। इसलिए स्मरण भक्ति सबसे इंपॉर्टेंट है।
स्मरण के साथ साथ इंद्रियों को भी लगा लो, अच्छा है, वो भी भगवान की सेवा में लग जाए। देखो इस समय आप लोग भक्ति कर रहे हैं, नवधा भक्ति के अंतर्गत आप हैं, क्योंकि सुन रहे हैं। ये श्रवण भक्ति भी एक भक्ति है। लेकिन अगर मन का संयोग नहीं करेंगे तो सुना हुआ समझ में नहीं आएगा। हाँ, दो चार लोग होंगे ऐसे जो औंघा रहे होंगे, उनसे पूछो क्या सुना, अरे सब हमको मालूम है। <laughs> अरे यही तो कहा महाराज जी ने, भगवान की भक्ति करो। <laughs> हाँ, तो अगर मन नहीं है साथ में तो इंद्रियां कोई वर्क नहीं कर सकती। उसको कहते हैं सुना अनुसुना हो गया। तो मन का स्मरण ये सबसे प्रमुख भक्ति। फिर उसके साथ नंबर दो है kirtan. kirtan में बाहर का डिस्टरबेंस नहीं आता। हम जप कर रहे हैं और खट की आवाज हुई कोई तो मन चला जाता है वहां। और घर गृहस्थी में तो आ, कुछ होते रहता है खटपट, बच्चे ने प्लेट गिरा दी, कहीं कुछ हुआ, कहीं कोई बर्तन गिर रहा है, आवाजें होती रहती है, कहीं बच्चे रो रहा है, तो वो कान ने सुना कि मन वहां पहुंच गया, तो हमारा roopdhyan गड़बड़ हो गया। और kirtan हो रहा है तो अगर मोहल्ले में हल्ला भी मच रहा है तो अपन को क्या मतलब, अपन तो ढोल बाजा झान में ही रहते हैं। तो इसलिए kirtan से अधिक लाभ है और जप वगैरह से। kirtan में और लोग भी आके बैठ जाएंगे, एक बड़ा फायदा ये है। और जप कर रहा है कोई तो कोई बैठा भी रहेगा, बाबा जी जप कर रहे हैं, चलो चलो बाहर चलो। <laughs> हाँ? और सुनने से भी लाभ होता है। पशु पक्षी कीट आदि बोलिते ना पारे, सुनी ले हरि नाम तारा सब तरे, जपी लेते हरि नाम अपनी ते तरे, उच्च संकीर्तन पर उपकार करे। आते उच्च करे kirtan करी ले, ए तो मेरो मत तो सर्वशास्त्र बोले। गौरांग महाप्रभु कहते हैं कि अपना कल्याण तो होता ही है, औरों का भी होता है, परोपकार भी होता है। पशु पक्षी भी जो भगवान नाम सुनते हैं उनके अंतःकरण पर भी असर पड़ता है। इसलिए संकीर्तन साथ में रहे, थक जाओ तो स्मरण।
गुरु मिले, वास्तविक संत मिले तो श्रवण, बस श्रवण, kirtan, स्मरण, तीन भक्ति में रहो। <clears throat> मूर्ति पूजा वगैरह में मत जाओ। क्यों? उसमें बड़ी समस्या है, नियम कायदे कानून है। नहा के धो के ऐसा वैसा करके तब मूर्ति का स्पर्श करो। और मूर्ति को पहनाने के लिए पैसा नहीं है, हम तो चाहते हैं हीरे की माला पहनावे ठाकुर जी को, और हमारे पास तो बड़ा फटीचर हाल है, सोने की माला ही पहनाने की हैसियत। हाँ, और इस-, इसलिए भगवान का roopdhyan मन से बनाओ, मूर्ति के चक्कर में ना पड़ो, मन से बनाओ भगवान को। और मन से हीरे की माला मंगाओ। वो कोहनूर हीरा जो था ना, उससे बड़ा बड़ा, हाँ, <laughs> खूब चमकदार, नीले रंग का, अनेक रंग का हीरा, और हाथ में लिया, हाँ ठाकुर जी को पहनाओ, पहनाया, वाह वाह क्या बढ़िया प्रकाश आ रहा है हीरो का। पीताम्बर, ये संसारी पीताम्बर दो कौड़ी के, ऐसे पीताम्बर की कल्पना करो जो अलौकिक दिव्य चमक वाला, सब फ्री में। मन से सोचा पहनाया, मन से सोचा पहनाया, पैसे की जरूरत नहीं। खिन्नता होती है। ओ देखो उनके मंदिर में तो ये दस लाख रुपया खर्च करके झांकी बनवाया है, हमारे गरीब हैं, हमको तो दस हजार की भी नहीं है हैसियत। तो ये सब बीमारी मत पालो। मन से roopdhyan करो, मन से ही श्रृंगार करो, मन से ही सारा काम मन से करो, पूजा पाठ, चरण दबाओ, सब कुछ करो मन से। हजार बार आलिंगन करो मन से, बस वही उपासना सही उपासना है। तो स्मरण प्रमुख है, kirtan नंबर दो, श्रवण नंबर तीन, बस तीन भक्ति का ही प्रमुख उद्देश्य रखो, लेकिन मन का संयोग सदा रहे। मन से ही हमें भक्ति करना है, मन को ही शुद्ध करना है, मन को ही दिव्य बनाना है। मन में ही वो अलौकिक प्रेम भी मिलेगा, दिया जाएगा गुरु के द्वारा। इसलिए सारा दारोमदार मन के ऊपर है। kirtan करने बैठो, पहले मन पर ध्यान दो। हाँ मन देव, चलो भगवान का रूप बनाओ, kirtan शुरू होने जा रहा है।
पहला काम मन को भगवान के सामने खड़ा करो, भगवान को मन के सामने खड़ा करो, फिर kirtan करो, फिर देखो कितना लाभ मिलता है। ये प्रमुख बात है। हम्म।
राधे।